Dosto noida सेक्टर 78 से फिर एक दोस्तों न्यूज़ निकल के आ रही है कि india में इलेक्ट्रिक व्हीकल का दिन सही नहीं चल रहा। बिग बास्केट नाम का दोस्तों एक ब्रांड आप लोगों को पता है, फूड डिलीवरी वगैरह करता है, तो वहाँ का फूड डिलीवरी वाला दोस्तों इलेक्ट्रिक स्कूटर लेके जा रहा था और स्पीड ज़्यादा होने की वजह से, मतलब उनको टाइम पे पहुँचना था, और दोस्तों स्पीड ज़्यादा होने की वजह से गाड़ी में आग लग गई और वो वहीं छोड़ दिया।
अगर हम करें तो करें क्या?
आपको क्या लगता है दोस्तों india में इलेक्ट्रिक व्हीकल सर्वाइव कर पाएगा? कमेंट में अपनी राय ज़रूर दीजिए। तो चलिए दोस्तों video शुरू करते हैं। मेरा नाम है Raza khan, आप देख रहे हैं TECH BOX। मॉर्निंग में दोस्तों Redmi note 12 series पे पूरा video बनाया हूँ, india में क्या होगा नहीं होगा और कितने में आएगा दोस्तों सबको बताया, तो जाके देख सकते हैं। आप बात करते हैं poll की, तो poll में हमने पूछा था दोस्तों आपसे कि आप अपना फ़ोन को कभी फॉर्मेट मारे हैं। 72% लोगों ने कहा कि हाँ मारे हैं, बाकी के लोगों ने कहा कि नहीं मारे, और 2% ऐसे अल्ट्रा लेजेंड है जिसमें हम भी आते हैं कि हमें फॉर्मेट मारना नहीं आता।
कौन है ये लोग?
नहीं आता तो नहीं आता दोस्तों, इसमें बात क्या करने का, नहीं आता। आपको क्या लगता है आपने कभी अपना मारा है फॉर्मेट मोबाइल? कमेंट में अपनी राय जरूर। तो चलिए दोस्तों पहली न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। तो भैया prag agarwal india के दोस्तों है कोई, लेकिन ट्विटर के वो CEO थे।
रुको जरा, सबर करो।
आज दोस्तों एलन मस्क ने उनको लात मारकर निकाल
राजनीति से दूर रहना चाहिए। हैं?
दिया। आपको क्या लगता है कमेंट में अपनी राय जरूर दीजिए। चलिए दोस्तों बात करते हैं साइबर क्राइम की। तो दोस्तों india गवर्नमेंट ने यह कहा है कि 27,000 ऐसे नंबर है जो साइबर क्राइम से डिटेक्टेड हो रहे हैं और जिसका नंबर को दोस्तों बंद कर दिया जाएगा पूरी तरीके से। मैं तो बोलूँगा कि इनका नंबर को नहीं, इनको भी बंद कर दिया जाए। आपको जो भी लगता है कमेंट में अपनी राय ज़रूर दीजिए।
मजा आया।
चलिए दोस्तों बात करते हैं महिंद्रा की। महिंद्रा दोस्तों कार वगैरह बनाता है, एसयूवी वगैरह बनाता है, लेकिन दोस्तों महिंद्रा का इलेक्ट्रिक स्कूटर आने वाला है जो दोस्तों एथर 450 के बराबर होगा। इस तरह की कुछ न्यूज़ निकल के आ रही है, आप लेना चाहेंगे दोस्तों। वैसे दोस्तों ये क्या होगा, टू बाई टू या फोर बाई फोर? नहीं, फोर बाई फोर तो नहीं होगा, टू बाई टू होगा। आपकी जो भी राय है कमेंट में अपनी राय जरूर। चलिए दोस्तों बात करते हैं अब ग्लोबल शिपमेंट की। तो दोस्तों ऐसा बताया जा रहा है कि ग्लोबल शिपमेंट के मामले में सैमसंग जो है फिर से लीड कर रहा है थर्ड क्वार्टर में दोस्तों, और 64% मार्केट शेयर है दोस्तों शिपमेंट के मामले में। उसके बाद 42 का तकरीबन 42 या 46 जो है दोस्तों एप्पल का है। उसके बाद दोस्तों Xiaomi का है 40%। इस तरह कुछ न्यूज़ निकल के आ रही है। आपको क्या लगता है Xiaomi कब तक बीट करेगा एप्पल को दोस्तों शिपमेंट के मामले में ग्लोबली? कमेंट में अपनी राय जरूर। चलिए दोस्तों बात करते हैं मेटा की। मेटा ने दोस्तों अपना वीआर हैंडसेट जो आने वाला है दोस्तों उसको लॉन्च करने वाला है फरवरी 2023 में। इस तरह की कुछ न्यूज़ निकल के आ रही है, मतलब बन के तैयार हो चुका और जुगरबर भैया भैया पकड़े हुए हैं। आपको क्या लगता है ये जब आएगा दोस्तों तो आप कौन सा चीज़ को सबसे ज़्यादा अनुभव करना चाहेंगे? समझ लीजिए, कमेंट में अपनी राय जरूर। चलिए दोस्तों बात करते हैं एप्पल की। एप्पल की तरफ से तीन जबरदस्त खबर है। पहला जो है दोस्तों एप्पल के जितने भी प्रोडक्ट है उसका प्राइस india में बढ़ने वाला है, पता नहीं क्यों।
साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।
दूसरा जो है दोस्तों एप्पल का ऐसा बताया जा रहा है कि इसमें सॉलिड स्टेट बटन आएगा जो दोस्तों 8 सीरीज तक का आया है, आपको पता ही है, वही दाबने वाला दोस्तों नीचे में गोल जैसा।
और तीसरा चीज़ ये है दोस्तों कि iphone 15 जो है दोस्तों नहीं आएगा।
देवा औरत का चक्कर बाबू भैया।
अब ये मत सोचिएगा कि सीरीज़ नहीं आएगा, सीरीज़ आएगा, लेकिन दोस्तों जो 15 है, मतलब दोस्तों जैसे 14 का मिनी आया था, 13 का मिनी आया था, 14 में बंद कर दिया गया, तो उसी तरीके से दोस्तों 15 में 15 जो है वो नहीं आएगा। 15 प्रो और प्रो प्लस या मैक्स जो भी बोल सकते हैं वो आएगा।
कैसा लगा मेरा मजाक?
इस तरह की कोई न्यूज़ निकल के आ रही है। आप दोस्तों 15 पे इंटरेस्टेड रखते हैं, कमेंट में अपनी राय जरूर। चलिए दोस्तों बात करते हैं एप्पल की अगली खबर की। तो दोस्तों एप्पल का ऐसा बोलना है कि इनका जो दोस्तों ऐप स्टोर है उसमें फैंटेसी गेम वगैरह जो होता है ना, गिम्बल मतलब गैम्बलिंग वगैरह, उसका प्रमोशन किया जा रहा है। इस तरह की कुछ न्यूज़ निकल के आ रही है और लोग इससे परेशान है। आप दोस्तों परेशान है, वैसे आपके पास एप्पल है या नहीं कमेंट में ज़रूर बताइए। किलो वाला नहीं दोस्तों, वो फ़ोन वाला, कमेंट में ज़रूर। चलिए दोस्तों वक्त होता है आपके सवाल लेने का। तो नाइट हॉक गेमिंग भाई का सवाल है कि Redmi note 12 series में क्या फिंगर इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट है? तो नहीं है भैया, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट अभी भी ये लोग नहीं दिए, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट से काम चला रहे हैं। आपको क्या लगता है दोस्तों ये लोग इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट क्यों नहीं दे रहे? कमेंट में अपनी राय जरूर। चलिए दोस्तों बात करते हैं आप Xiaomi की। Xiaomi ने अनाउंस किया है कि मी ऐप वगैरह या दोस्तों मी पे वगैरह जो है वो बंद कर देगा इंडिया में। इस तरह की कोई न्यूज़ निकल के आ रही है क्योंकि गूगल पे और पेटीएम वगैरह ऑलरेडी है, तो ये लोग सर्वाइव नहीं कर पा रहे। इस तरह की कोई न्यूज़ निकल के आ रही है। आपको जो भी लगता है ज़रूर बताइए, आप मी पे यूज़ करते थे या नहीं, कमेंट में ज़रूर बताइए। वहीं दोस्तों बात करते हैं Redmi note 12 series की। तो दोस्तों तीन फ़ोन का लॉन्च हुआ है, मतलब दोस्तों तीन तरह का। पहला जो है Redmi का Note 12 5G, दूसरा है प्रो और तीसरा है प्रो प्लस और एक्सटेंडेड एडिशन। एक्सटेंडेड एडिशन में कुछ खास नहीं है दोस्तों, बस वहाँ पर 210 वाट का फास्ट चार्जिंग है। तो बात करते हैं सबसे पहले दोस्तों Redmi note 12 की। इसमें मिलता है आपको स्नैपड्रैगन फोर्थ जनरेशन वन वाला प्रोसेसर, जो एक 5G processor है। यहाँ पर दोस्तों देखने को मिलता है अड़तालीस प्लस दो का रियर कैमरा, आठ का सेल्फी, पाँच हज़ार मिली एम्पियर आवर की बैटरी, तैंतीस वाट का फास्ट चार्जिंग। प्राइस जो आया है कन्वर्ट करके अगर बताया जाए दोस्तों तो चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे होता है इंडिया के हिसाब से। बात करते हैं दोस्तों प्रो का, तो इसमें डायमेंसिटी 1080 का प्रोसेसर है, 120 हर्ट्ज का डिस्प्ले। यहाँ पर दोस्तों ओलेड डिस्प्ले वगैरह दिया गया है। कैमरा जो है दोस्तों इसका 50 प्लस एट प्लस टू और दोस्तों 16 का सेल्फी। यहाँ पर भी पाँच हज़ार मिली एम्पियर आवर के बैटरी, 67 वाट का फास्ट चार्जिंग। और प्रो में दोस्तों आपको बस यहाँ पर जो कैमरा सेंसर है वो एक्स्ट्रा मिलता है, मतलब 200 मेगापिक्सल का। बाकी दोस्तों सब कुछ सेम है और 120 वाट का फास्ट चार्जिंग। और इसका दोस्तों प्रो का प्राइस जो आया है उन्नीस हज़ार रुपये और दोस्तों जो प्लस वाला वेरिएंट है उसका प्राइस आया है तेईस हज़ार रुपये। और ऑलरेडी मैंने इस पर वीडियो बनाया है दोस्तों, मॉर्निंग वाला वीडियो का देखिए, लेकिन कोई इंसिडेंट ऐसा हुआ है दोस्तों कि मैंने ये ये वो लॉन्च इवेंट से पहले वीडियो बनाया था दोस्तों और सेम टू सेम सब कुछ निकल गया। तो इस तरह का कुछ है। आपको क्या लगता है दोस्तों, आप बाय करेंगे इंडिया में दोस्तों? 14 नवंबर तक बोला जा रहा है कि आएगा। आपकी जो भी राय है कमेंट में ज़रूर बताइए। वहीं दोस्तों इसी के साथ ही साथ Xiaomi का 13 उनका जो दोस्तों बुक है वो भी लॉन्च हो चुका है और इसकी जो प्राइस आई है अस्सी हज़ार रुपये कन्वर्ट करके बता रहे हैं। ट्वेल्व जनरेशन वाला दोस्तों आई फाइव प्रोसेसर के साथ आता है और बहुत ही स्लिम है दोस्तों। ओलेड पैनल यहाँ भी देखने को मिलता है जो थर्टीन इंच का है। इंडिया में आएगा तो आप इसे बाय करना चाहेंगे, कमेंट में अपनी राय। चलिए दोस्तों बात करते हैं सैमसंग की। सैमसंग की तरफ से दोस्तों चार phone, Samsung Galaxy M twenty three five G, Samsung Galaxy A zero four और ए जीरो फोर ई, ये तीन फोन दोस्तों, और एक और फोन है वो मैं भूल गया हूँ कौन सा है, लेकिन दोस्तों ये चार फोन जो है इंडिया के वेबसाइट में, मतलब सैमसंग का जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसमें लिस्ट हो गया है और बहुत ही जल्दी देखने को मिलेगा।
कहाँ से आते हैं ये?
जिसमें से दोस्तों एम ट्वेंटी थ्री जो है वो दोस्तों स्नैपड्रैगन सेवन फिफ्टी जी प्रोसेसर के साथ आएगा। आप दोस्तों लेना चाहेंगे ये फोन, कमेंट में अपनी राय जरूर। वहीं दोस्तों बात करते हैं सैमसंग गैलेक्सी जेड फ्लिप फोर। ये जो फोन है दोस्तों इसकी कुछ टीजर आ गई है जो आप देख सकते हैं, यहाँ पर सिर्फ फोन दिख रहा है, लेकिन दोस्तों का जो डिज़ाइन वगैरह है पहले के जैसा लग रहा है। आपको कुछ नजर आया अगर एक्स्ट्रा तो कमेंट में जरूर बताएं। चलिए दोस्तों बात करते हैं Realme 10 series की। दोस्तों इसका प्राइस जो है ऐसा बोला जा रहा है कि चौदह से पंद्रह हज़ार के रेंज में दोस्तों आने वाला है। फोर जी वाला वेरिएंट हीलियो का जी नाइन्टी नाइन प्रोसेसर के साथ। डिज़ाइन मैंने पहले दिखा दिया। आपको क्या लगता है दोस्तों Xiaomi के जैसा ये स्नैपड्रैगन फोर जनरेशन वन के साथ क्यों नहीं ला रहे? कमेंट में अपनी राय जरूर। चलिए दोस्तों बात करते हैं मोटो का जी प्ले दो हज़ार बाईस। ये जो है दोस्तों बहुत ही जल्दी देखने को मिलेगा। हीलियो का जी थर्टी सेवन प्रोसेसर के साथ इस तरह कोई न्यूज़ निकल के आ रही है। नॉर्मल सा कैमरा तेरह प्लस दो का, आठ का सेल्फी, पाँच हज़ार मिली एम्पेयर आवर की बैटरी और दोस्तों पच्चीस वाट का फास्ट चार्जिंग आप लेना चाहेंगे ये स्टॉक एंड्रॉइड वाला फोन, कमेंट में जरूर। वहीं दोस्तों बात करते हैं मोटो का एक्स फोर्टी। ये जो दोस्तों फोन है टेना में लिस्ट हो गया और डिज़ाइन वगैरह देख सकते हैं काफ़ी ज़बरदस्त लग रहा है और एट प्लस जेन टू के साथ दोस्तों ये देखने को मिलेगा। आपकी जो भी राय है कमेंट में ज़रूर। चलिए दोस्तों बात करते हैं वन प्लस की। वन प्लस का दोस्तों वन प्लस का टेन टी, ये जो फोन है दोस्तों एंड्रॉइड थर्टीन का अपडेट oxygen OS thirteen के साथ रिलीज कर दिया गया है दोस्तों। अगर आपके पास है तो जाइए अपडेट करिए और बताइए आप इसमें नया क्या देखते हैं, कमेंट में ज़रूर बताइए। वहीं दोस्तों बात करते हैं लावा की, तो Lava blaze 5G का दोस्तों एक टीजर आया है। अभी दोस्तों इसमें कौन सा फ़ोन है पता नहीं, लेकिन 5G फ़ोन दोस्तों ब्लेस के नाम से लावा का एक आने वाला है। आपकी जो भी राय है कमेंट में जरूर। तो दोस्तों tech news होती है खत्म। मेरा एक सवाल है आपसे कि साल 2022 का सबसे बड़ा चंद्र ग्रहण आपको कब देखने को मिला? अगर नहीं पता है तो हम आपको बताते हैं दोस्तों, ये देखने को आपको मिलेगा 8 नवंबर को शाम के 5 बजे से। आपकी जो भी राय है। वैसे दोस्तों आप, आपको कुछ पता है कि ये क्यों होता है चांद ग्रहण सूरज ग्रहण, कमेंट में ज़रूर बताइए। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, नया मेहमान है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। बकवास तो हम ज़्यादा करते हैं लेकिन आपका काम है सब्सक्राइब करना। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में। तब।